अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं हूं मोहम्मद Moeen Zaman एडवोकेट और आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि Imran Khan cases can be club or consolidated. इस वीलॉग में जो हम मटेरियल डिस्कस करने जा रहे हैं वो ये होगा कि क्या सिविल केसेस की तरह क्रिमिनल केसेस को भी क्लब या कंसोलिडेट किया जा सकता है? क्या एक्स पी एम इमरान खान के तमाम केसेस को क्लब या कंसोलिडेट किया जा सकता है? क्या high court section 561A Cr.P.C के तहत अपनी इनहेरेंट पावर को एक्सरसाइज करते हुए क्रिमिनल केसेस को क्लब या कंसोलिडेट कर सकती है? कुछ दिन पहले सरदार लतीफ़ खोसा एडवोकेट ने सेक्शन 561A Cr.P.C के तहत पटिशन दायर की कि एक्स पी एम इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी के जितने भी केसेस हैं इनको क्लब कर दिया जाए। अगर पाकिस्तान की हिस्ट्री में नज़र दौड़ाई जाए तो पता चलता है कि जितने cases ex PM Imran Ahmad Khan Niazi के ख़िलाफ़ हो चुके हैं, इतने केसेस किसी भी ऑफेंडर या मुलज़म के ख़िलाफ़ नहीं हुए। ये हाई कोर्ट के पास अपनी नौइयत का मुनफ़रिद केस है, जिसके लिए हाई कोर्ट को अपनी जूरिस्डिक्शन एक्सरसाइज करने के लिए बहुत ज़्यादा सोच विचार से काम लेना पड़ रहा है। अगर high court ex PM Imran Ahmad Khan Niazi के केसेस को क्लब कर देती है तो इन फ्यूचर कोई मुलज़म या ऑफेंडर इस बुनियाद पर यह नहीं कह सकेगा कि मेरे केसेस को भी क्लब कर दिया जाए। एक्स पी एम इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी का बेसिक स्टांस ये है कि मेरे ख़िलाफ़ जो मुकदमात हैं ये पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन का नतीजा हैं और बेबुनियाद हैं, जबकि एक आम मुलज़म तो एक्स पी एम नहीं हो सकता और ना ही इसके ख़िलाफ़ इस लेवल की पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो सकती है। बेसिकली सिविल केसेस में सूट इसलिए क्लब किए जाते हैं जहां सब्जेक्ट मैटर सेम हो, ताकि in order to avoid conflicting judgments in different courts, और जहां पार्टीज़ सेम हों वहां for convenience of the parties से बचा जा सके। अब एक्स पी एम इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी के केसेस में पार्टीज़ तो सेम हैं, एक तरफ एक्स पी एम इमरान अहमद ख़ान नियाज़ी और दूसरी तरफ स्टेट है, लेकिन ऑफेंसेस डिफरेंट हैं, इसलिए डिफरेंट जूरिस्डिक्शन ऑफ कोर्ट्स हैं। हाई कोर्ट को सेक्शन 561A Cr.P.C के तहत इनहेरेंट पावर हासिल है, लेकिन वो इस इनहेरेंट पावर को एक्सरसाइज करने के लिए इस किस्म के अहकामात जारी कर सकती है। Number one, to give effect to any order Number two, prevent abuse of any process of any court. Number three, secure the ends of justice. अगर हाई कोर्ट ये मुनासिब समझती है कि ये केसेस क्लब कर दिए जाएं तो हाई कोर्ट पांच नुकात को मद्देनज़र रखते हुए फ़ैसला कर सकती है, जो कि मुंदरजा ज़ैल हैं। Number one, administration of justice. Number two, miscellaneous proceeding shall be smooth. Number three, trial procedure easy as presence of accused is required at different stages of trial. Number four, it shall minimize political victimization of at present. Number five, it shall be taken as precedent for discouraging political victimization in future. उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी ये एफर्ट अच्छी लगी होगी। वीडियो को एंड तक देखने का बेहद शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।